नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि metadoze ipr 500 tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, metadoze ipr tablet को कैसे लेना चाहिए और metadoze ipr tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि metadoze ipr tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। metadoze ipr एक ब्रांड नेम है। metadoze ipr tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन मेटफॉर्मिन 500 mg होता है। metadoze ipr tablet का उपयोग टाइप 2 डायबिटीज में ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए किया जाता है। metadoze ipr tablet शरीर में ब्लड शुगर के लेवल को कम करती है। metadoze ipr tablet शरीर के पेनक्रियाज में इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ावा देती है। शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है और शरीर की नसें डैमेज हो सकती है। इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के 2 घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है। खाना खाने के 2 घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से लेकर 200 के बीच में है तो वह व्यक्ति प्री डायबिटिक स्टेज पर है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफस्टाइल व खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डायबिटीज की समस्या है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में metadoze ipr tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में metadoze ipr tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, पेट में बेचैनी होना, चक्कर आना, मुंह के स्वाद में बदलाव होना, दस्त होना, पेट में दर्द होना और भूख कम लगना आदि side effects metadoze ipr tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा लंबे समय तक metadoze ipr tablet का सेवन करने की वजह से शरीर में विटामिन B12 की कमी हो सकती है। वैसे metadoze ipr tablet की वजह से ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम नहीं होता है, लेकिन यदि आपके डॉक्टर ने metadoze ipr tablet के साथ दूसरी शुगर कम करने की दवा दी है तो ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने पर जी मिचलाना, दिल की धड़कन का तेज होना, आंखों से धुंधला दिखाई देना, पसीना आना, सिर चकराना, शरीर में कंपन होना, कंफ्यूजन होना और भूख ज्यादा लगना आदि लक्षण शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने की वजह से हो सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 70 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से कम है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल कम है। ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने पर शुगर लेवल को ठीक करने के लिए शहद, चीनी, ग्लूकोज टैबलेट या फलों के जूस आदि में से आप किसी एक का सेवन कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि metadoze ipr tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। metadoze ipr tablet को खाना खाने से 30 मिनट पहले लेना रिकमेंडेड होता है। यदि किसी व्यक्ति को metadoze ipr tablet को लेने के बाद उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या पेट में बेचैनी की समस्या होती है तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर metadoze ipr tablet को खाना खाने से तुरंत पहले भी लेने की सलाह दे सकता है। metadoze ipr tablet एक सस्टेन रिलीज टैबलेट है जो शरीर में धीरे धीरे घुलती है और सस्टेन रिलीज दवाओं का असर लंबे समय तक रहता है। 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर metadoze ipr tablet को दिन में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। metadoze ipr tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और ब्लड शुगर के लेवल के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि metadoze ipr tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको metadoze ipr tablet के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, चिंता व तनाव से बचना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको metadoze ipr tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको metadoze ipr tablet को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेड्यूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। अगर आपको metadoze ipr tablet का सेवन करते समय भी बार बार पेशाब आना, ज्यादा प्यास लगना, शरीर में थकान रहना, कंफ्यूजन होना, नींद अधिक आना और सांसों से बदबू आना आदि लक्षण होते हैं तो ये लक्षण शरीर में ब्लड शुगर लेवल ज्यादा होने के हो सकते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी लक्षण होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिति में आपका डॉक्टर दवा की डोज को बढ़ा सकता है या दवा को बदल भी सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर, बुखार होने पर, कोई चोट लगने पर और सर्जरी के बाद metadoze ipr tablet से शुगर को नियंत्रण करना मुश्किल हो सकता है। अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि आपका डॉक्टर आपके ट्रीटमेंट में बदलाव कर सकता है। किसी सर्जरी से 48 घंटे पहले डॉक्टर metadoze ipr tablet को रोकने की सलाह दे सकता है और सर्जरी होने के 48 घंटे बाद तक आपका डॉक्टर metadoze ipr tablet को न लेने की सलाह दे सकता है ताकि लैक्टिक एसिडोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके। इस दौरान आपका डॉक्टर शुगर को नियंत्रण में करने के लिए metadoze ipr tablet की जगह पर इंसुलिन के इंजेक्शन को लगाने की सलाह दे सकता है। इसलिए यदि आप metadoze ipr tablet का सेवन करते हैं और आपकी किसी प्रकार की सर्जरी होनी है तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। वैसे metadoze ipr tablet pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है, लेकिन प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं में ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका metadoze ipr tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।